पिश्राम कानून लगु करो लगु करो लगु करो लेबर कोड रद करो रद करो लेबर कोड रद करो रद करो रद करो इनकलाब जिन्दाबाद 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 लेकिन नहीं मिलते इससना है पहले भी हमने दिखा है कि कई भी है होटा है कि क सीधे जाकर मिल लेती है लेकिन डूर कर दिया कि आनल aparecerais नीजय कोई मिलनी पाया कारखानों में सुरक्षा के कानून लगु करो मजदूर एक्ता जिन्दापाद च्रम कानून लगु करो लेबर कोड रद करो इनकलाब जिन्दापाद मजदूर एक्ता जिन्दापाद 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 आपकी क्या बात हुई देखे हम लोग यहां पर आये थे अपनी मांगों को लेकर यह जो मुंडगा के अंदर अभी पर 27 लोग हालें के सरकार क्या रही है लेकिन हमें कई लोगों से सुच्राइब लोगों तो उसको लेकर आए तो बहुत ही बदलब देख रहें कि बहुत ही क्लापर लचर व्यवस्ता है यहां पर आए हम लोगों को आदे से घंटे तो हमें पस नीचे ही रखे कि नहीं ठीक है आप एक रिसीविंग देख चले जाए बस वहीं रखी है मिलना चाहिए लेकिन इतने खराब व्यवस्ता है यहां पर कर रखे कहने के लिए आम आदिमी पार्टी है और आमादी कारेल है लेकिन नहीं मिलते इससे पहले भी हमने देखा है कि कई बहुत दूर कर दिया कि कोई मिल नहीं पाया तो काफी देर तक काफी देर अड़े हम वहां पर एक तरह से अड़ गए तब जाके उन्होंने हमें उपर बेजाए कितने लोग थे हम चार लोग गए ते चार लोग हमने का बहुत है कि नहीं शुरक्षा का मामला है मिलने नहीं दिया जाता है यह पर शुरक्षा हम लोग जा रहे हमारी जांच कर लिए हमारे करने आए उस पर बात की जाए लेकिन उसको शुरक्षा के अंतिजाम बता के कि नहीं जानी नहीं दिर चालोगों को नहीं जाने दिया दो लोग उपर गए थे हमारा मुद्दा देखे मुख्य तोर पर यह है कि जो मुंडगा के अंदर घटना घटी यह घटना कोई पहली घटना नहीं है मुंडगा में घटी उससे पहले नरेला में बवाना में उससे पहले जिल्मिल में हुआ यह लगातार दिल्ली के अंदर इसी घटना हैं फैक्टरियों में आग लगती रहती हैं लोग मरते रहते हैं कोछ लाग मुअवजय की गोश्णा हो जाती हैं फिर दिल्ली सरकार उसे करोड़ देती है यहां पर जो मजदूर है जो सभी लोग काम करने वाले ुवल्य उनकों सिर्फ दस लाक है है दो लाक रुप्य की खोश्चा दे कि चुटी पा ली किती है बिलकुल बहिंद It также कोई भी pores अनों यह जया है ऊट पूजा पूजा उस फैक्टरी में जिसमें आग लगिया उसमें आपका कौन काम करते जी मेरा भाई था चोटा इतने साल का था चोबीस साल की उमर थी उसके साथ साल से जी बोडी मिली वह भी बिल्कुल जली और दूसरी बाद उस पहचान में या रही थी डिने टेस्ट करके बोडी लिए वह एक हाथ हाथ सीधे हाथ में इस वाली उंगली में मतलब उंगली में छला था और कड़े से मतलब वह पहचान हुए तो वह मानिकों की उसके जब तो अगर उस रख्षा होती तो फिर ती मौते नहीं होती है तो कोई वैसा कुछ मिला नहीं पूसर उनका नाम लेकर आए जी यह जो बोल रहें जो दसलाव रुपए देंगे उसका कोई कंफर्म नहीं जो देही देंगे बसकर कहते है जब आप अंधर गई तो तारीक के बाद जी मजदूर इंकी मौते हुई है तो यह जो बता रहें कि 27 लोग मर गए जो 27 लोग नहीं है वह मतलब चार सो बढ़कर काम करते जिसमें मेरा भाई खुद बता के गया था क्यों कि मुझको भी उसमें जॉब करना था तो मैंने उसको बहु ली थी तो बोला था कि यह मतलब उसमें पेमेंट के एक वज़े से मैंने नहीं किया कि पेमेंट बहुत कम दे रहे थे मेरे भाई को फिल्टर मसीन बनती थी और उसमें कई जी नहीं सर कुमारा था साथ साल से जी अब आप क्या चाहते हैं अब इंसाब चाहिए सभी को चाहिए का हमारे भाई को ही नहीं मैं जितने बढ़कर मरें हैं साल जिदा नहीं है जितने भी बढ़कर मरें हैं वो सब को मिलना चाहिए कि यहां को सिस्ता ही है कि फिर आना पड़ेगा जब इसाफ लेना अभी आपसे क्या कहा अंदर अधिकारियों अभी उनने यहीं बोल दिया कि अभी नहीं 28 तारीकों मिलेगी इस अभी इतना कोछ नहीं जी नहीं पचास लाग की मांगे वैसे जो हर बड़का मतलब 10 लाग बाइब अकेला था अधा बैसे उने को दो भाई यह पर काम करने वाला वह एक ही था कमाने वाला अपने भाईयों को माबाप को सबको खुस रखना कि विसाल विसाल नाम दा पिता का ना मितले था लेशिना आपको लिख्षीत में दिया कि यहां पर आग लगी यहीं नहीं कुछ नहीं दिया किसी को नहीं दिया बस वह मीडिया में जो टीवी दिखा रहें बस वह हमने सुना और उसके बात थोड़ी हुई है यहीं मुंडगा में रहते हैं जहां पर आग लगी यह न तो रानी खिरा जो रोड है ऐसे हमादन पुड़ाबास भाग भी आर वहीं अंद मुंडगा कान जो हुआ था उसमें भाई को को खो दिया उसी जब है उसी के चलते जो है अभी आज सची वाले आहीं थी इतनी दूर से वताइए यहांपर आहीं थी अपने भाई के लिए गुहार लगाने के लिए क्यूकि इन्हों nे उसके चलते अपने भाई को खो आया है उसी फैक्टरी में काम करता था इनका भाई आरो का काम था और साथ में वहाँ कैमरा सीची टीवी कैमरा काम था जो वहाँ पर सुरक्षा के इंतिजाम नहीं थे उसी के चलते हैं उन्होंने अपने भाई को खो दिया मगर आज यह आई थी यहाँ पर सची वालिय यानि कि मुख्यमंत्री जी से बात करने मगर मुख्यमंत्री जी मौजूद नहीं थे उनके पीए ने इन से बात की और पीए ने इनको बताया वो यह है कि अभी मुख्यमंत्री जी दौरे पर है 28 दिन बाद जो है आएंगे अब 28 कर दिया जाए या फिर उन्हें अच्छा रोजगार दे दिया जाए इसी तरीके से जो है मजव्धूर सारे इधर उदर भटक रहे हैं लगातार बुहार लग कर रहे हैं सरकार से मांग कर रहे हैं इसी के साथ आप देखते रहे हैं कैमरमें ध्रमेंद के साथ जनीत आवास दिली